पाकिस्तान में 25 जुलाई 2022 को एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है जिसके तहत एलसीएल कंसाइनमेंट है ये पाकिस्तान में सीएनएफ बेसिस पे इंपोर्ट नहीं होनी चाहिए। 84 और 85 चैप्टर नोटिफिकेशन के तहत अब इनकी approval State Bank of Pakistan ने देनी है। प्रोफेशनल एडवाइस यही है कि आप बैंकिंग चैनल को यूज़ करें। इतना महंगी कैपेसिटी अर्न कर रहा है, ले रहा है, सैलरी ले रहा है, उसने एक्सेल के यूज़ को सीख लिया है। वो करते क्या हैं, वो दो तीन मिनट में पूरा एनालिसिस कर लेते हैं, ये डाटा ठीक है, रॉन्ग है।
Data analysis.
Exporter को इतना आपको फ्लेक्सिबल रखना चाहिए क्योंकि वो रेवेन्यू जनरेट करके दे रहा है। इसका मतलब ये नहीं है कि सारी मराआत उसे दे दें।
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, शेयरिंग ऑफ प्रोफेशनल विजडम के साथ मैं हूं आपका मेज़बान अली रहमान खालिद। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं, हम हमेशा ही ऐसे मेहमानों को अपने प्रोग्राम में दावत देते हैं जो आपकी ज़िंदगी में कोई वैल्यू ऐड कर सकें और जिनकी बातों से, जिनके काम से आपको कोई मोटिवेशन भी मिले और इन्फॉर्मेशन भी मिले। आज जो मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं गुलाम मुर्तज़ा साहब, ये इनका ताल्लुक़ Federation of Pakistan Chamber of Commerce and Industry से है। हम इनसे जानेंगे कि इन इनकी इंपोर्ट और एक्सपोर्ट पे कैसी नज़र है, ये पाकिस्तान में इंपोर्ट और एक्सपोर्ट को कैसे देखते हैं और इंपोर्ट और एक्सपोर्ट जो कि एक बहुत अहम टॉपिक है पाकिस्तान का, इसमें हमें क्या चैलेंजेस हैं, क्या प्रॉब्लम्स हैं, इन पे हम आज इनसे गुफ्तगू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम गुलाम मुर्तज़ा साहब, कैसे हैं आप?
वाल वालेकुम अस्सलाम, अल्लाह ताला का शुक्र है सर।
ठीक हैं सर? आप मेंबर हैं कस्टम एजेंट अफेयर्स के, F F P C C I के। सर, मैं आगाज़ यहाँ से करूँगा कि पाकिस्तान में इस वक्त अगर हम बात करें तो इंपोर्ट एक्सपोर्ट का सबसे बड़ा चैलेंज आपकी नज़र में क्या है?
इस वक्त सर पाकिस्तान में 25 जुलाई 2022 को एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है जिसके तहत पाकिस्तान में इंपोर्ट के कुछ चैप्टर्स हैं। 84 चैप्टर है और 85 चैप्टर है। चैप्टर होता है पाकिस्तान कस्टम टैरिफ का।
सर
इन चैप्टर्स की इंपोर्ट के ऊपर तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने कोई पाबंदी नहीं लगाई, लेकिन इसको इंपोर्ट करते वक्त, कस्टम क्लियरेंस करते वक्त एक डॉक्यूमेंट की ज़रूरत होती है जिसे कहते हैं फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट। फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट की अप्रूवल बैंक देता है। 84 और 85 चैप्टर नोटिफिकेशन के तहत अब इनकी approval State Bank of Pakistan ने देनी है। कमर्शियल बैंक उनसे कम्युनिकेट करते हैं स्टेट बैंक से, और स्टेट बैंक की अप्रूवल के बाद कमर्शियल बैंक अलाउ कर देते हैं इंपोर्टर्स को कि वो अपनी कस्टम क्लियरेंस के लिए जीडी फाइल कर सकते हैं। करंटली 84 और 85 चैप्टर के ऊपर ये जो फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट की एक रेस्ट्रिक्शन लगा लें या टाइम फ्रेम लगा लें, उसका अप्रूव करने का बढ़ा दिया गया, उसके लिए इंपोर्टर्स को बहुत ही ज़्यादा मसाइल हैं।
ठीक है।
इन मसाइल में देखा जाए तो अच्छा, ये पाबंदी लगा लें या एक अप्रूवल में किसी हद तक कोई एक रेस्ट्रिक्शन लगा लें कि अप्रूवल करते वक्त कुछ वो आपसे चीज़ें डिमांड कर रहे हैं कि ये किस पर्पज़ के लिए इंपोर्ट की गई हैं, इस तरह की कुछ वेरिफिकेशन है वो जो करते हैं ताकि जो डॉलर्स हैं उसको एक्यूरेट यूज़ किया जाए।
अगर इस हवाले से देखा जाए तो चैप्टर 84 और 85 में जितनी भी मशीन्स आ रही हैं वो सारी की सारी वो वाली अप्रोक्सीमेटली मशीन्स हैं जो रिप्रोड्यूस करती हैं, जो आपकी लेबर को एफिशिएंट कर देती है। अच्छा, इन सारी चीज़ों में जो एक्सपोर्ट के ऑर्डर्स होते हैं, जब उनमें सिमिलैरिटीज़ आ जाती हैं, जब उनमें एक जैसी ही आइडेंटिकल चीज़ें बनती हैं, तो उसका सबसे बेनिफिट तो ये होता है कि आपके मुल्क की गुडविल इंक्रीज़ होती है। एक्सपोर्ट के जो ऑर्डर्स हैं वो टाइम पे मीट होते हैं। जब एक्सपोर्ट के ऑर्डर्स टाइम पे मीट होते हैं, आपकी लेबर जो वहाँ पे यूटिलाइज कर रही है, प्रोडक्शन को प्रोड्यूस कर रही है, जब उनके वर्क में फ्लो आता है, एक स्पीड के साथ ही वो काम कर रहे होते हैं, तो ये मैं नहीं समझता कि 84 और 85 की अप्रूवल्स के लिए स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को किसी हद तक इसमें रेस्ट्रिक्शन जो एफआई की अप्रूव करने में लगानी चाहिए थी। अच्छा, इसका एक तो ये डिसएडवांटेज ये हुआ है कि जो हमारी इंडस्ट्री है वो इसको बियर कर रही है। दूसरा डिसएडवांटेज ये हुआ है कि फाइनेंशियल कॉस्ट का भी हुआ है। फाइनेंशियल कॉस्ट से अब ये देखें, एक एक कंटेनर वो पोर्ट पे आ गया, अगर आप टाइम पे उसको रिलीज़ नहीं करवाते तो पर डे आपको कम से कम हंड्रेड डॉलर पे करना पड़ेगा एक दिन का। अच्छा, अब ये एक दिन का जो हंड्रेड डॉलर पे करना पड़ेगा वो कौन पे करेगा? वो इंपोर्टर पे करेगा। जब इंपोर्टर पे करेगा तो उसकी रेस्ट्रिक्शन जो इस वक्त लगी है उससे क्या बेनिफिट हुआ? और कम से कम ढाई माह तीन माह हो गए हैं चीज़ें पोर्ट पे पड़ी हुई हैं और इतना टाइम इससे पहले आज तक नहीं लगा। अब ये जो चैलेंज आया है इसका बेनिफिट किसको हुआ है? अगर देखा जाए तो नो डाउट के पाकिस्तान के पास इस वक्त जो करंट सिचुएशन चल रही है उसमें हम अगर बात करें तो डॉलर्स आपको भी पता बहुत कम है पाकिस्तान के पास इस वक्त। तो इसके अलावा जो इंपोर्टर्स को लॉस हुआ है वो सारे का सारा रेवेन्यू किसका जनरेट हुआ है? शिपिंग लाइन का हुआ है, जो उसको लेके आ रही है, जिसका कंटेनर है। अब शिपिंग लाइन है पाकिस्तान की तो है नहीं। पहले पाकिस्तान के उसी कंसाइनमेंट का आप लगा लें, अगर 14-15 लाख रुपया बाहर देना था, अब एक महीने के बाद उसने या दो महीने के बाद उसने उसी कंसाइनमेंट का 14-15 लाख की बजाय उसने अब 22-23 लाख रुपया देना है।
ठीक है।
तो बजाय हमने जो डॉलर्स हैं वो रेस्ट्रिक्ट किए हैं, इससे ज़्यादा हम उन्हें अपने पास चीज़ें रखने के बाद उनको पे कर रहे हैं और वो ज़्यादा गेन कर रहे हैं, उन्हें तो खुशी हो रही है।
सर, यानी इस वक्त जो महंगाई हो रही है उसकी एक रीज़न ये है कि शिपिंग कॉस्ट इंक्रीज़ कर गई है।
शिपिंग कॉस्ट इंक्रीज़ कर गई है।
ठीक है,
अच्छा, एक तो ये सिनेरियो हो गया कि जी आपने वो उसे कहते हैं डिटेंशन, शिपिंग की या फॉरवर्डिंग की दुनिया में उसे डिटेंशन कहते हैं। एक तो आप शिपिंग लाइन को डिटेंशन पे कर रहे हैं, दूसरा वही चीज़ जितने दिन पोर्ट पे रहती है उस केस में हम उसे डेमरेज कहते हैं, स्टोरेज चार्जेस कहते हैं।
बिल्कुल।
अब इंपोर्टर बिला वजह का किस चीज़ में इन्वॉल्व हो गया जो उसने अनएक्सपेक्टेड कॉस्ट देखी नहीं थी, डिटेंशन वो बियर करने को तैयार हो गया है।
अब जो स्टेज जो पोर्ट के ऊपर चार्जेस हैं, जितने दिन उसका माल पड़ा हुआ है उसके ऊपर भी उन्हें स्टोरेज चार्जेस पे करने पड़ रहे हैं। तीसरे नंबर पे उसकी गुडविल के ऊपर इफेक्ट आया है। जब वो मशीन इंपोर्ट के ऊपर लगनी थी तो वो जो उसने प्रोडक्शन में एफिशिएंसी को इंक्रीज़ करना था वो भी उसकी इफेक्ट की है। जब ऑर्डर्स टाइम पे मीट नहीं हुआ तो उसने भी डिले मांगा है, थोड़ी सी उसे रिलैक्सेशन मांगी है। बाज़ टाइम तो जिनके साथ मोस्टली लोग बिजनेस करते हैं, जिनके साथ फ्लो में चल रहा होता है, उनकी एक आपस में रिप्यूट डिसाइड हो जाती है। लेकिन इंटरनेशनल लैंग्वेज में अगर बात करें, जब कॉन्ट्रैक्ट करते हैं ना तो ईच एंड एवरीथिंग रिटर्न में लिखा होता है कि अगर आप इसको डिले करते हैं तो आपको फाइव परसेंट डिस्काउंट वो उसे कहते हैं, पेनल्टी नहीं कहते, बल्कि आपने अगर तीन दिन चार दिन पाँच उन्होंने डेट सामने डिसाइड की है, अगर आप पंद्रह दिन लेट करते हैं, पाँच दिन लेट करते हैं, दो दिन लेट करते हैं तो इतने परसेंट हम डिस्काउंट करेंगे। और डिस्काउंट की वजह से भी पाकिस्तान को लॉस हो रहा है, क्योंकि वो रेवेन्यू कहाँ पे आना है, नो डाउट कि वो इम्पोर्टर के पास आना है, लेकिन डॉलर तो हुकूमत पाकिस्तान के पास आने हैं। तो ये मैं समझता हूँ कि अगर आप 84 और 85 चैप्टर की इस रेस्ट्रिक्शंस में भी ये चीज़ चेक कर सकते हैं कि वो वाली मशीनें अलाउ कर दी जाएं जो रिप्रोड्यूस में आपको बेनिफिट दे रही हैं, जो रेवेन्यू जनरेट करके दे रही हैं, तो उसको तो किसी सूरत में भी आप बैन नहीं कर सकते। इसके अगेंस्ट अगर देखा जाए तो कॉस्मेटिक्स की चीज़ें पाकिस्तान में इंपोर्ट हो रही हैं, उसकी पाबंदी लगाई जा सकती है। क्यों? क्योंकि वो होम कंजम्पशन है, आपके मुल्क में इस्तेमाल होनी, उसने रेवेन्यू तो नहीं जनरेट करके देना। नो डाउट एक बिजनेस बिजनेस इंडस्ट्री इफेक्ट ज़रूर हो रही है, लेकिन वो एक कम्युनिटी सिर्फ होगी जो उस चीज़ों को यूज़ कर रही है, ना कि ओवरऑल दी पाकिस्तान जो पूरा मुल्क इससे इफेक्ट होगा। तो मैं समझता हूँ कि जब भी अगर कोई अप्रूवल लगा लें या कुछ इस तरह की पॉलिसी मेकिंग में डिसीजन मेकिंग की जा रही है तो हमें उस चीज़ को इफेक्ट को ज़रूर रखना चाहिए कि जो रेवेन्यू जनरेट करके दे रहा है उसे फ्लोरिश करना चाहिए। जो ऐसी चीज़ें इंपोर्ट की जा रही हैं पाकिस्तान में जो रेवेन्यू नहीं प्रोड्यूस कर रही, जो होम कंजम्पशन में इस्तेमाल हो रही हैं, जो लेविश में आती हैं चीज़ें, अगर आप उसके इंपोर्ट में किसी हद तक अगर डॉलर्स कम है तो कोई रेस्ट्रिक्शन लगा लें, प्रोसीजरल एक्टिविटीज़ में कुछ इम्प्रूवमेंट के लिए आप देख लें कि आप कोई डॉक्यूमेंट ऐड करना चाहते हैं या उसकी फर्दर वेरिफिकेशन करना चाहते हैं, तो ये तो बेहतर चीज़ें हैं। लेकिन अगर ऐसी चीज़ों के ऊपर रेस्ट्रिक्शंस लगे जो रिप्रोडक्शन में इस्तेमाल होकर आपके मुल्क को रेवेन्यू जनरेट करती हैं, तो मैं ये समझता हूँ कि ये नहीं होना चाहिए।
सर, एलसीएल कंसाइनमेंट क्या होती है और ये पाकिस्तान में इंपोर्ट होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए?
अच्छा, जो एल सी एल कंसाइनमेंट है इसे कहते हैं लूज़ कंटेनर लोड, कि जो एक कंटेनर में आपकी चीज़ आ रही है वो सारे का सारा कंटेनर आपका नहीं है। ये इसी तरह एग्जांपल है जिस तरह आप एक गाड़ी बस में जो पब्लिक व्हीकल्स होती हैं आप उसमें ट्रैवल करते हैं तो आपने कोई एक टिकट परचेज़ कर ली जाती है। इसी तरह जो एल सी एल कंसाइनमेंट हैं ये जो पूरे कंटेनर में आती हैं ये ऐसी नहीं है, इसमें एक पोर्शन आपका होता है, पूरा कंटेनर आपका नहीं होता। तो जो एल सी एल कंसाइनमेंट है ये पाकिस्तान में सी एन एफ बेसिस पे इंपोर्ट नहीं होनी चाहिए। अब सी एन एफ क्या है? सी एन एफ ये होती है कि ये चाइना है, चाइना का सप्लायर आपको ऑफर करता है कि मैं पाकिस्तान में आपको इसकी डिलीवरी दे देता हूँ।
ठीक है।
ऐसा कंटेनर जो मुकम्मल आपका नहीं है, उसमें से आधा आपका है, आधा किसी और का है, उस कंटेनर की पूरी डिलीवरी वो कह देता है कि मैं पाकिस्तान में आपको दे देता हूँ।
ठीक है।
देखने में तो एक पाकिस्तानी इंपोर्टर को लगा लें या एक बिजनेसमैन को लगा लें या जनरल पब्लिक को लगा लें, उसे बड़ी आसान बात ये लगती है कि भाई वो आपका फ्रेट जो समुंदर में आना है वो सारे का सारा खर्चा वो बियर करेगा।
बिल्कुल ऐसे।
तो इस चीज़ को देखते हुए जो परचेज़र होते हैं वो इस ऑफ़र पे अट्रैक्ट होते हैं और एलसीएल कंसाइनमेंट जो लूज़ कंटेनर होता है वो अपने मुल्क तक इंपोर्ट के ऊपर उनके साथ कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं, जिसकी वजह से वो कंसाइनमेंट आपके पास पाकिस्तान में भेज देते हैं सी एन एफ बेसिस पे। अच्छा, इसका नुकसान क्या है और इसका फ़ायदा क्या है? इसका जो नुकसान है वो ये है कि जैसे ही ये पाकिस्तान में लैंड की जाएगी, जिसने आपको डॉक्यूमेंट देने हैं उसे कहते हैं लोकल एजेंट या फॉरवर्डर उसे कहते हैं। जो फॉरवर्डर होता है वो आपसे डिमांड करता है कि इस कंसाइनमेंट को रिलीज़ करवाने का मुझे, अगर वो एक सीबीएम की कंसाइनमेंट है, जो यूनिट ऑफ मेजरमेंट इंपोर्ट में होती है उसे सीबीएम कहते हैं, जिसमें केजीज हमारे नॉर्मल यूज़ होते हैं वेट के लिए, इसी तरह सीबीएम होते हैं।
ठीक है।
वो एक सीबीएम का आपसे डिमांड कर लेता है अस्सी हज़ार रुपया या एटलीस्ट सेवेंटी सेवेंटी फाइव thousand या सेवेंटी से अबव उसकी डिमांड होती है।
ठीक है।
अब आप समझते हैं कि ये शायद मैं इधर डॉक्यूमेंट रिलीज़ करने के उसी की कोई सर्विसेज चार्जेस है वो इस चीज़ से आपसे डिमांड कर रहे हैं, लेकिन हकीकत में ऐसा नहीं है। वही कंसाइनमेंट आप उसके मुल्क से ले लें, चाइना से ले लें और पाकिस्तान में खुद इंपोर्ट करें, अगर वो चाइना से आ रहे हैं तो एक सीबीएम का कम मैक्सिमम आपको कोई छः हज़ार पाँच सौ रुपये में आ जाएगी।
ठीक है।
वो कंसाइनमेंट जो आपका सेवेंटी एटी थाउजेंड पे कर रहे हैं उसी कंसाइनमेंट के बदले में छः हज़ार पाँच सौ में आ जाएगी। तो ये मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की इंडस्ट्री में मैंने जितनी भी इंडस्ट्री को विज़िट किया हुआ है, इसमें एक फ्लाज है, जो परचेज़र है वो डील कर लेते हैं सी एन एफ बेसिस पे और बाद में उसको पता नहीं होता पोर्ट के ऊपर क्या खर्चा पे करना क्या नहीं करना होता, वो जो इंपोर्ट के लोग होते हैं उन्हें पता होता है। तो मेरी ये तमाम नाजरीन से एक रिक्वेस्ट है कि वो तमाम जो इसमें प्रोफेशन में ऐड हैं या नाजरीन हैं जो अपना इंडिविजुअल बिजनेस कर रहे हैं, वो पाकिस्तान में सी एन एफ बेसिस के ऊपर इंपोर्ट ना करें एल सी एल की सूरत में, क्योंकि उसके ऊपर आपको डीओ रिलीज़ करने का या डिलीवरी ऑर्डर इसे कहते हैं, वो कम से कम सेवेंटी टू एटी थाउजेंड पे करना पड़ता है।
सही। सर मुझे ये बताइएगा कि हमारी यूथ जो ये इम्पोर्ट एक्सपोर्ट का काम करना चाहती है या बहुत सारे लोग डिफरेंट प्रोडक्ट्स पे काम करते हैं, उनको ऑनलाइन भी इम्पोर्ट एक्सपोर्ट करती है, उनको आप क्या दो तीन ऐसी गाइडलाइंस देंगे जो उनके लिए बहुत अहम है?
सबसे पहले तो यह है कि जो ऑनलाइन अपना एक्सपोर्ट का बिज़नेस करना चाहते हैं, वो जिस तरह आपके लिए ज़रूरी है कि आपकी जो प्रोडक्ट है वो कस्टमर के क्राइटेरिया के मुताबिक हो।
आपके लिए भी ये ज़रूरी है कि पेमेंट जो वो कर रहे हैं ना ना क्योंकि दो ही रिस्क होते हैं कि उन्हें रिस्क होता है कि गुड्स हमारी ठीक नहीं है, आपको रिस्क होता है कि पेमेंट ना मिले। तो हमेशा सबसे पहले तो प्रोफेशनल एडवाइस यही है कि आप बैंकिंग चैनल को यूज़ करें, आप इधर उधर ना भागें कि उधर मेरा भाई बैठा हुआ है या कुछ दूसरे लोग बैठे हुए हैं, या ट्रस्ट बेस पे ना चलें।
ठीक है।
ट्रस्ट बेस हमेशा आपको लूज़ करता है और वो उसके लिए आपको हैवी पेनल्टी कॉस्ट बियर करनी पड़ती है। और बाज़ तो ऐसे लोग हैं कि वो डिप्रेशन में चले जाते हैं और ऐसे भी हैं कि जो बाद में डिप्रेशन के साथ साथ उनकी डेथ भी हो जाती है।
ठीक है।
तो पहली एडवाइस तो मेरी इनके साथ ये है कि आप अपना बिज़नेस करते वक्त बैंकिंग चैनल को इन्वॉल्व करें। मेरे पास पिछले दिनों एक एक्सपोर्ट के लोग ने मेरे साथ कम्युनिकेट किया, उन्होंने मुझे कहा कि जी मुझे ये एक आइडेंटिकल प्रोडक्ट चाहिए और इतने पीसेस की चाहिए। तो मैंने उन्हें कहा कि आप अगर ये प्रोडक्ट चाहते हैं मेरे पास अवेलेबल है, लेकिन ये प्रोडक्ट आपको थ्रू बैंकिंग चैनल मिलेगी।
ठीक है।
जब मैंने बैंक को इन्वॉल्वमेंट की तो उसका इंटरेस्ट लूज़ हो गया, वो डिसऑनेस्ट पर्सन था, वो वहाँ पे फ्लॉप हो गया। उसे पता चल गया कि ये बंदा ऐसी ही कम्युनिकेशंस में नहीं इन्वॉल्व होगा जो बैंक के थ्रू ना हो। तो it means अगर आप बैंक से कर रहे हैं तो आप हुकूमत पाकिस्तान से भी लीगल परमिशंस के ऊपर कर रहे हैं, बैंक के साथ भी कर रहे हैं, रिकॉर्ड आ जाता है बिल्कुल।
सही सही। और वो रिकॉर्ड आ जाता है सारा। बिल्कुल सर।
और इसका आपका प्रोफाइल भी अपडेट होता है कि आप वाकई ही एक्सपोर्टर हैं और कितना रेवेन्यू आपने गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को जनरेट करके दिया है।
ठीक है। अच्छा सर, एक्सेल के हवाले से आप बहुत ज़्यादा कंसर्न हैं कि हमारी यूथ को एक्सेल का इस्तेमाल आना चाहिए और उनको सीखना चाहिए, इसकी क्या वजह है?
इसकी वजह यह है कि आप एक कंपनी के सीईओ से बात करेंगे ना ना वो कोई तकरीबन बारह चौदह लाख रुपया सैलरी ले रहा होगा या इससे भी अबव ले रहा हो, वो भी एक्सेल के ऊपर काम करता है। और आपकी फैक्ट्री में दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार या पचास हज़ार लेने वाला भी एक्सेल पे काम करता है। दोनों में फ़र्क क्या है? जो इतना महंगी कैपेसिटी अर्न कर रहा है, ले रहा है, सैलरी ले रहा है, उसने एक्सेल के यूज़ को सीख लिया है। वो करते क्या हैं, वो दो तीन मिनट में पूरा एनालिसिस कर लेते हैं, ये डाटा ठीक है, रॉन्ग है।
डाटा एनालिसिस ठीक हो।
वो डाटा एनालिसिस करते हैं और डाटा एनालिसिस के लिए एक्सेल में इतनी बड़ी टेक्निक्स आ चुकी हुई हैं जो बहुत से बड़े बड़े सॉफ्टवेयर्स में तो आप अब अब उनको हाई कॉस्ट पे करने के बाद आपको वो सॉफ्टवेयर मिलता है और फिर आप जाके कहीं पे करते हैं। तो एक्सेल एक यूथ के लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव है अगर उन्होंने प्राइवेट सेक्टर में रहना है, क्योंकि ये एनालिसिस जो आप पुराने खातों में महीनों में करते थे, अगर ऑर्गेनाइजेशंस की बात की जाए तो अगर आपको एक्सेल की चीज़ें नहीं आती, सिर्फ डाटा एंट्री आती है, तो आप वो एक्सेल को फ्रूटफुल वे में यूज़ नहीं करेंगे। रिजल्ट क्या निकलेगा कि आपका सीनियर जो होगा वो आपसे बदजन होगा। तो ये एक्सेल की जो कम्युनिकेशन है, मैं ये समझता हूँ कि नाजरीन के लिए कि वो एक्सेल को मैक्सिमम सीखें।
सर पाकिस्तान में अगेन मैं थोड़ी सी इस पर आखिरी बात करना चाहता हूँ कि पाकिस्तान में अगर हम अपना इंपोर्ट और एक्सपोर्ट का निज़ाम बेहतर करना चाहते हैं तो आपके ख़्याल में कौन सी ऐसी कोई पॉलिसी मेक कर लेनी चाहिए या कोई ऐसा कोई आपका एक कह लें कि आपकी क्या राय है जिन चीज़ों को दो तीन चीज़ों को इम्प्रूव कर लिया जाए जिससे import export का निज़ाम पाकिस्तान का बेहतर हो जाए?
सबसे पहले तो मैं यही कहूँगा कि जो हमारे ऑपरेशंस हैं और जो पॉलिसी बनाई जाती है उसमें कभी भी एटलीस्ट एक्सपोर्टर को एक्सपोर्टर को इतना आपको फ्लेक्सिबल रखना चाहिए क्योंकि वो रेवेन्यू जनरेट करके दे रहा है। इसका मतलब ये नहीं है कि सारी मराआत उसे दे दें, मराआत देना और चीज़ है, उसके ऑपरेशनल की एक्टिविटीज़ को समझते हुए उसके लिए पॉलिसी बनाना और चीज़ है।
ठीक है, ठीक है,
जब आप ऑपरेशनल एक्टिविटीज़ को समझते वक्त, जिस तरह देखें पाकिस्तान में अभी तक जो इंपोर्ट हो रही है, कुछ ऐसे एक्सपोर्टर्स या इंपोर्टर्स हैं जिनको ग्रीन चैनल अलाउड कर दिया गया।
ठीक है,
ये गुड इनिशिएटिव है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का, क्योंकि अब उन्हें उनका एक प्रोफाइल देखा है हुकूमत पाकिस्तान ने, कस्टम ने देखा है और उन्हें ग्रीन चैनल में कर दिया। अब उनकी कंसाइनमेंट एग्जामिनेशन में नहीं जाती। इसी तरह जब एक्सपोर्ट होती है तो उनकी कंसाइनमेंट एग्जामिनेशन में नहीं जाती। क्यों नहीं जाती? क्योंकि उन्हें पता है कि इनकी ये बैक एंड पे हिस्ट्री है। तो इस तरह की वो तमाम पॉलिसीज़ जो आपके वर्क को स्पीड अप करती हैं, जिस तरह एक्सपोर्ट है चौबीस घंटे ऑन है, आप जब चाहे मर्जी एक्सपोर्ट कर लेते हैं, एक्सपोर्ट कर सकते हैं।
ठीक है।
तो ऐसी तमाम पॉलिसीज़ जिनमें ऑपरेशनल की रेस्ट्रिक्शन कम से कम है, लेकिन requirement of bank, requirement of custom और requirement of government of Pakistan पूरी हैं, वो बननी चाहिए।
अच्छा सर, आखिर में मैं जानना चाहूँगा कि कासिम अली शाह साहब के काम को और उनकी फाउंडेशन के काम को आप कैसे देखते हैं?
आ, मैं आ, पहले भी स्टार्ट पे मैंने कहा कि मैं सर कासिम अली शाह का शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने मुझे इस फाउंडेशन में इनवाइट किया। इनकी एक कोटेशन ने मुझे मोटिवेट किया और मैं यहाँ पे आया हूँ। इनकी एक कोटेशन थी कि आप किसी भी शख्स की शख्सियत से ये अंदाज़ा ना लगाओ या स्टेटस से ना लगाओ कि उसके पास गाड़ी कौन सी है, बंगला कौन सा है, उसके पास सूट बूट कैसा है, बल्कि ये देखें कि अगर वो कामयाब है तो उसने सोसाइटी को रिटर्न बैक कितना किया है। अगर आप सोसाइटी को रिटर्न बैक कर रहे हैं तो आप कामयाब हैं। तो ये एक वाहद, जब मेरी इनके साथ कम्युनिकेशन हुई तो ये एक वाहद फैक्टर था जिसने मुझे अट्रैक्ट किया कि यहाँ पे मुझे बैठ के भी अगर अल्लाह ताला ने मुझे सिक्स इयर्स प्रैक्टिकली नॉलेज कुछ फराहम किया है तो मैं इंपोर्ट एक्सपोर्ट के हवाले से अपनी ऑडियंस को ज़रूर इसके ऊपर कन्विंस करूँ। अगर पाकिस्तान में ऐसे तमाम लोग जो C N F basis L C L में इंपोर्ट कर रहे थे, अब वो अगर ख़त्म कर देती हैं तो मैं ये समझता हूँ कि मैंने सोसाइटी को रिटर्न बैक कर दिया। और इसके पीछे मैं कहता हूँ सर कासिम अली शाह का हाथ है जिन्होंने मुझे इस चीज़ के ऊपर कन्विंस किया कि बेहतर कौन है इंसान है, कामयाब कौन है इंसान।
Thank you so much Ghulam Murtaza साहब, आपने बड़ी इंपॉर्टेंट गुफ्तगू की, ख़ास तौर पे जो आपने बातचीत की इंपोर्ट और एक्सपोर्ट के हवाले से, मुझे यकीन है उससे हमारे नाज़रीन को बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। नाज़रीन, मुझे उम्मीद है कि ये इंटरव्यू आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित होगा और ख़ास तौर पे जो लोग अपना बिज़नेस स्टार्ट करना चाहते हैं, इन्होंने दो तीन ऐसी चीज़ें हाईलाइट की हैं कि इन चीज़ों का आपको ख़्याल रखना चाहिए जिससे आप फ्रॉड से या किसी ऐसी इलीगल एक्टिविटी से बच सकते हैं, क्योंकि बाज़ औक़ात अनइंटेंशनली भी इंसान किसी चीज़ में ट्रैप हो जाता है, फंस जाता है। तो अगर आप बैंक के थ्रू ट्रांजैक्शंस करते हैं और प्रॉपर इस चीज़ को स्टडी करके अपना रिसर्च वर्क करके किसी बिज़नेस में इन होते हैं तो आप इन मसाइल में नहीं फंसेंगे और कामयाब होंगे। इसके साथ ही इजाज़त दीजिए, अपना बहुत ही ख्याल रखिएगा। इंशाअल्लाह दोबारा हाज़िर होंगे एक नए इंटरव्यू के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।